Hello Friends, नमस्कार। आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी aloo k pakode ki Recipe. तो बहुत ही सॉफ्ट पकोड़े बनाएंगे आप, एक बार इसी तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इन पकौड़ों को हम पुदीने और धनिया की चटनी के साथ और केचप के साथ सर्व करेंगे और इसके साथ बहुत ही टेस्टी बन के आते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करेंगे। तो आलू मैंने दो आलू लिए हैं, बड़े साइज़ के आलू हैं। इन आलूओं को हम छील लेंगे। छीलने के बाद अच्छे से धोएंगे और धोने के बाद इसके हम स्लाइस काट लेंगे। जैसे हम आलू के चिप्स बनाते हैं तब हम स्लाइस बनाते हैं, ऐसी पतली पतले इसकी स्लाइस बना लेंगे। तो दो आलू से हमारे काफ़ी सारे पकोड़े बन जाएंगे। तो मैंने इन आलूओं से ये स्लाइस बना ली है। तो अब हम अपना aloo k pakode banane ke liye बैटर बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे दो कटोरी बेसन लूँगी। तो मैंने ये यहाँ पे दो कटोरी बेसन लिया है और बेसन मैंने छान के लिया है, राजधानी वाला बेसन है। अब इसके अंदर हम अपने मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा चम्मच लाल मिर्च डालूंगी। ये मिर्च हमारी थोड़ी चटपटी है। और अब इसके अंदर आधा चम्मच हम Haldi powder डाल लेंगे। हल्दी डालने से पकोड़े का रंग बहुत ही अच्छा आएगा और हमारे पकौड़ों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है हल्दी। इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच Aamchur powder और एक चम्मच डालेंगे यहाँ पर Dhaniya powder। Dhaniya powder इसके अंदर थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे, बहुत ही टेस्टी पकोड़े बन के आएंगे। आधा चम्मच मैंने इसके अंदर Ajwain डाली है। आधा चम्मच इसके अंदर Kala Namak डाला है और स्वाद के अनुसार इसके अंदर हम सफ़ेद नमक डाल लेंगे और आधा चम्मच इसके अंदर जीरा डाल लेंगे। और अब अगर आप इसके अंदर डालना चाहते हैं तो यहाँ पर हरी मिर्च को बारीक काट के भी आप डाल सकते हैं और धनिए को भी बारीक बारीक, हरे धनिए को बारीक बारीक काट के आप डाल सकते हैं। अब इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका बैटर तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कप पानी लिया है, थोड़ा थोड़ा डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ज़्यादा पानी एकदम डालेंगे तो इसके अंदर ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा और इसके अंदर लम्स बनने के चांस ज़्यादा रहते हैं। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल लेंगे और इसको ऐसे मिलाते जाएंगे, अच्छे से मिलाएंगे ताकि हमारे सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। इसको अच्छे से फेंटेंगे ऐसे। मैं इसको चम्मच की हेल्प से ऐसे ही मिक्स करूंगी। अगर आप इसको हाथ से भी मिक्स करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं।
मैं यहाँ पे इसको चम्मच से ही करूँगी, थोड़ा सा पानी मैंने फिर डाला है और इसको एक बार फिर से ऐसे ही मिलाएंगे। ऐसे मिलाते हुए इसका हम अच्छे से बैटर तैयार करेंगे। ज़्यादा गाढ़ा बैटर भी नहीं करेंगे और ज़्यादा पतला भी नहीं करेंगे। तो अभी गाढ़ा बैटर है, इसके अंदर थोड़ा सा पानी और डालेंगे। तो ये बैटर हमारा अच्छे से बन के तैयार है, कोई भी लम्स इसके अंदर आपको नहीं मिलेगा। बहुत ही अच्छा बैटर तैयार है। इसको 10 मिनट के लिए ढक के रखेंगे, तब तक हम अपनी चटनी बनाएंगे। तो मिक्सी का जार मैंने लिया है, धनिया और पुदीने के पत्ते मैंने इसके अंदर डाल लिए हैं। दो हरी मिर्च इसके अंदर डाल लेंगे और ये आधा चम्मच मैंने काला नमक डाल दिया है। आधा चम्मच मैंने Aamchur powder डाला है। आधा चम्मच इसके अंदर जीरा डाला है। आधा चम्मच इसके अंदर Dhaniya powder डाला है। और अब इसके अंदर वाइट नमक डाल लेंगे। ये मैंने सफ़ेद नमक डाल दिया है। अब इसके अंदर चार चम्मच हम ये नमकीन सेवैयाँ होती है हमारी बेसन वाली, ये डाल लेंगे। इससे बहुत ही टेस्टी हमारी ये चटनी बन के आएगी। दो चम्मच के करीब इसके अंदर पानी डाल लेंगे। दो तीन चम्मच डाल लेंगे, ज़्यादा नहीं डाल लेंगे। दो चम्मच पानी पानी मैंने डाल दिया है और अब इसको ग्राइंड करेंगे। तो ये हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसके अंदर हम चार चम्मच दही के डालेंगे। इस चटनी के साथ अगर आप एक बार पकोड़े खाएंगे तो आप बार-बार इस चटनी को बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी चटनी हमारी ये बन के आती है। तो इसको एक बार फिर ग्राइंड करेंगे। तो ये चटनी हमारी बन के तैयार है। इसको हम एक कटोरी के अंदर निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी के अंदर चटनी को निकाल लिया है। अब हम पकौड़े बनाने की तैयारी करते हैं। गैस का फ्लेम मैंने ऑन कर दिया है और कढ़ाई रख दी है। अब यहाँ पे मैं जो हमारी आलू की स्लाइस है उसको बैटर के अंदर रखेंगे और अच्छे से इसको कोट करेंगे। जो कांटे वाला चम्मच होता है मैं उसको यूज़ करती हूँ। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और अच्छा गर्म हो जाए जब ही हम इसके अंदर डालेंगे और डालते ही हमारे पकोड़े तेल के ऊपर ऐसे तैरने लगेंगे। तो हमारा तेल एकदम परफेक्ट तैयार है। तो ऐसे करते हुए हम कांटे के चम्मच से मैं इसको डालूंगी। अगर आप इसको हाथ से डालना चाहते हैं तो हाथ से भी आप डाल सकते हैं, पर मैं हमेशा यहाँ पर कांटे का ही यूज करती हूँ। तो ऐसे करते हुए इन स्लाइसों को हम डालते जाएंगे और पतले पतले मैंने काटी हैं ये, और ये अब फूल के हमारे बहुत ही अच्छे और सॉफ्ट पकोड़े बन के आएंगे। अगर आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छे पकोड़े बनेंगे। इसको आप चाय के साथ खा सकते हैं, सॉस के साथ खा सकते हैं और आप इसको धनिया पुदीने की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही थोड़े टाइम में बनने वाले पकोड़े की रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन के आ जाती है।
अगर कोई मेहमान घर में आ जाता है और जल्दी से अगर आपने बना के देने हो तो ये रेसिपी एकदम परफेक्ट है। बहुत ही जल्दी पकौड़े बन के आते हैं और बड़े फूले फूले बन के आएँगे और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। Thank you.